ganesh chaturthi का पावन पर्व पूरे विश्व में हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। तो मैंने सोचा क्यों ना इस वीडियो के ज़रिए ganesh chaturthi से जुड़े हुए कुछ रोचक तथ्य बताऊं और साथ ही साथ सबसे भव्य पंडाल को भी दर्शन कराऊं उस शहर के जिस शहर से ganesh chaturthi के सार्वजनिक पंडालों की शुरुआत हुई। आपने बिल्कुल सही समझा, पुणे। तो चलिए शुरू करते हैं। गणेश या ganpati गणों के ईश हैं, उनके स्वामी हैं, इसलिए कोई भी शुभ काम होता है तो हम सर्वप्रथम गणेश जी की उपासना करते हैं। ganesh chaturthi के दिन ही भगवान गणेश का जन्म हुआ था। यह दिन भाद्रपद की चतुर्थी थी, तो इसलिए यह त्यौहार भाद्रपद की चतुर्थी से शुरू होता है और दसवें दिन यानी चतुर्दशी तक चलता है। पुराणों में इन दस दिनों की एक सुंदर व्याख्या भी मिलती है। एक कथा के अनुसार महर्षि वेद व्यास जब महाभारत का व्याख्या कर रहे थे तो उन्होंने इसकी शुरुआत ganesh chaturthi से ही की थी और लगातार दस दिनों तक वो व्याख्या करते रहे और श्री गणेश उस व्याख्या को लिखते रहे। दस दिनों की अथक मेहनत के पश्चात जब वेदव्यास जी ने अपनी आंखें खोली तो उन्होंने देखा कि लगातार दस दिनों से लिखने की वजह से गणेश जी के शरीर का तापमान अत्यधिक बढ़ गया है, जिसको देखकर वेदव्यास जी व्याकुल हो उठे और तुरंत उन्होंने गणेश जी को अपने साथ ले जाकर सरोवर में स्नान कराया। तब से लेकर के आज तक चतुर्दशी के दिन ganpati को विसर्जित किया जाता है, उनको शीतल किया जाता है। इन दस दिनों में वेद व्यास जी श्री ganpati को उनके पसंद के सुंदर सुंदर पकवान दिया करते थे, जिसकी वजह से आज भी हम ganpati के दस दिनों तक भगवान को उनके पसंद के मोदक और अन्य सामग्री प्रस्तुत करते हैं। एक धारणा यह भी चली आ रही है, लोग प्रायः ganpati से इतनी इच्छा पूर्ति के लिए उनके कानों में कहते हैं कि दस दिनों तक लगातार सुनते सुनते उनके शरीर का तापमान बढ़ जाता है, जिसे बाद में उनको विसर्जित कर उनको शीतल किया जाता है। वैसे तो ganesh chaturthi पूरे विश्व में मनाई जाती है, लेकिन महाराष्ट्र में इस पर्व का विशेष महत्व है। यहाँ पर लोग प्रायः जब ganpati को विसर्जित करने के लिए ले जाते हैं तो वो बोलते हैं, ganpati bappa morya, पुढच्या वर्षी लवकर या।
ganpati bappa morya में मोरया शब्द का मतलब भी ganpati के मयूरेश्वर स्वरूप का उदाहरण है। गणेश पुराण के अनुसार सिंधु नाम का एक राक्षस था, जिसके संहार के लिए ganpati ने मोर को अपना वाहन चुना और अपने छह हाथों से उसका संहार किया। तब से आज तक हम ganpati bappa morya कहते आ रहे हैं। महाराष्ट्र के इतिहास की बात की जाए तो ganpati की उपासना सातवाहन, राजकूट, चालुक्य जैसे राजाओं ने गणेशोत्सव की प्रथा की शुरुआत की। छत्रपति शिवाजी महाराज भी गणेश जी के उपासक थे और बाद में पेशवाओं ने भी इस प्रथा को आगे बढ़ाया। अठारह सौ नब्बे के पहले तक गणेश उत्सव सिर्फ घरों तक ही सीमित था। एक बार की बात है, रत्नागिरी के सपूत और हमारे देश के लाल लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक चौपाटी पर बैठे हुए थे और वहां पर बैठे बैठे वह सोच रहे थे कि ऐसी कौन सी युक्ति है कि सभी लोगों को जात पात, ऊंच नीच, अमीर गरीब से ऊपर उठकर एक साथ लाया जाए और एक साथ इस देश के लिए खड़ा किया जाए। तो उनको एक विचार आया कि क्यों ना गणेश उत्सव जो अभी तक घरों तक सीमित है उसको सार्वजनिक किया जाए, जिससे देश के सभी लोग एकजुट होंगे और साथ में मिलकर आज़ादी के लिए प्रयत्न करेंगे। जिसके फलस्वरूप पुणे में ganpati के सार्वजनिक पंडाल की स्थापना हुई। इसलिए पुणे को सार्वजनिक पंडालों को सर्वप्रथम स्थापित करने का सम्मान प्राप्त है। और इस युक्ति से फायदा यह हुआ कि एक तो वो अपने विचारों को जन जन तक पहुंचा पाए और दूसरा इस उत्सव ने यहाँ के युवाओं के अंदर जोश भर दिया और उनको भी स्वराज के लिए प्रेरित किया। पुणे के गणपति पंडालों में पांच manache ganpati pandals का विशेष महत्व है। पांच manache ganpati pandal का मतलब होता है कि जब विसर्जन के दौरान लक्ष्मी रोड से मूर्तियां गुजरती हैं तो इन पांचों पंडालों को सबसे पहले वरीयता दी जाती है। यह पंडाल आज़ादी के पहले स्थापित हुए, इसलिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। तो चलिए एक एक करके हम पांचों पंडालों के दर्शन करेंगे। अपनी यात्रा की शुरुआत हम लोग सर्वप्रथम श्री कस्बा गणपति मंडल के दर्शन की यात्रा से करेंगे।
नुरवी पूर्वी प्रेम कृपा जयाची, सर्वांगी सुंदर उटी शेंदुराची।
श्री kasba ganpati मंडल सार्वजनिक मंडल में सबसे पहले स्थापित हुआ, इसीलिए लोग इसको प्रायः मानाचे पहला ganpati भी कहते हैं।
रत्न खचित भरा तुझ गौरी.
अब हम लोग दर्शन करने जा रहे हैं दूसरे सबसे प्रसिद्ध पंडाल tambdi jogeshwari ganpati जी का। तो चलिए दर्शन करते हैं। इस पंडाल की स्थापना भी लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक जी ने अठारह सौ तिरानवे में की। मूर्ति को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको भगवान का मुख एक अफ्रीकी हाथी के समान लगता है, जो कि अपने में ही विशेष है। एक और विशेषता कि यह मूर्ति स्थापना के बाद से वैसी की वैसी बनी हुई है। इसको पिछले चार पीढ़ियों से एक ही परिवार द्वारा बनाया जा रहा है। एक और रोचक बात है दोस्तों कि यह पुणे के ग्राम देवता है, तो यहाँ पर किसी भी प्रकार के बॉलीवुड सॉन्ग को चलाना सख्त मना है, उनके सम्मान में यह वर्जित है। अब हम लोग दर्शन करने जा रहे हैं तीसरे सबसे प्रसिद्ध पंडाल Guruji Talim Ganpati का। Guruji Talim Ganpati को पुणे का सबसे पुराना मंडल कहा जाता है, जो कि lokmanya tilak द्वारा गणपति उत्सव को पुनर्जीवित करने से पहले ही शुरू हो गया था, इसलिए ये अपने में एक विशेष है। इस मंडल का अठारह सौ सत्तासी में एक हिंदू और एक मुस्लिम परिवार द्वारा शुरू किए जाने की वजह से एक अनूठा इतिहास है। इस पंडाल की स्थापना ही सांप्रदायिक सौहार्द फैलाने के लिए हुई थी, जिसको यह बखूबी निभा रहा है। अब हम लोग दर्शन करने जा रहे हैं पुणे के चौथे सबसे मुख्य पंडाल, जिनका नाम है tulsibag ganpati. तो चलिए दर्शन करते हैं। tulsibag ganpati पुणे की सबसे बड़ी गणपति की मूर्ति है, जिसकी ऊंचाई करीब पंद्रह फीट है। यह पंडाल इसलिए विशेष है क्योंकि यह मंडल तुलसीबाग बाजार की उन महिलाओं को सम्मान देता है जो इस बाजार में राजस्व यानी रेवेन्यू लाने में मदद करती हैं। tulsibag ganpati की हर साल एक अनूठी थीम होती है, लेकिन ये भव्य होने पर ज़्यादा खर्चा नहीं करते। दान का एक अच्छा खासा हिस्सा विभिन्न सामाजिक कार्यों के लिए दिया जाता है। तो आप कभी भी यहाँ पर आते हैं तो tulsibag ganpati का दर्शन तो बनता ही है। अब हम लोग दर्शन करने जा रहे हैं पुणे के आखिरी यानी कि पांचवें kesari wada ganpati जी का दर्शन करने। पुणे के सबसे प्रसिद्ध पांच गणपति पंडालों में इनका स्थान पांचवा है। इसकी स्थापना भी लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक जी ने अठारह सौ तिरानवे में की थी। यह पंडाल बच्चों और अन्य भक्तों के लिए अपनी सामाजिक और सांस्कृतिक गतिविधियों के लिए स्थायी लोगों के बीच प्रसिद्ध है।
मानाचे पांच ganpati pandal का दर्शन हमने आपसे करा दिया, लेकिन ये वीडियो यहाँ खत्म हो रहा है। लेकिन अगले फ्राइडे हम लोग फिर से मिलेंगे और वहाँ पे हम दर्शन करेंगे पांच ऐसे गणपति पंडालों का जो पूना में बहुत फेमस है, जिसका बहुत महत्व है। तो अगले फ्राइडे तक हमारा इंतजार करिए, लाइक और सब्सक्राइब करते रहिए, इससे मैं मोटिवेट होता रहता हूँ। मिलते हैं अगले फ्राइडे में।